तो MIUI के नए गैलरी एप्लीकेशन के अंदर हमें काफ़ी सारे नए नए फीचर्स देखने को मिलता है। जैसे कि अगर मैं सबसे पहले एग्जांपल दूँ यहाँ पे एडिट वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे आप लोगों को AI beautification देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ ये जो क्रॉप है इसमें भी आप लोगों को थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा। फिल्टर्स की अगर मैं बात करूँ तो कुछ नया फिल्टर्स वगैरह ऐड किया गया है। और एडजस्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आप लोगों को आइकन्स में और UI में थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, स्काई के अंदर और कुछ नए यहाँ पे स्काई का फिल्टर्स हमें देखने को मिल जाएगा। और एक और काम की चीज़, काफ़ी सारे फ़ोटोज़ के अंदर अगर थोड़ा बहुत स्काई डिटेक्ट नहीं कर पाता था तो उस टाइम पे एरर आ जाता था, लेकिन अभी ये जो नया वाला अपडेट है इसके अंदर अगर आपका एक ही कलर का बैकग्राउंड है, अगर प्रॉपरली लाइट आ रहा है तो किसी भी फोटो के अंदर आप बैकग्राउंड में स्काई को लगा सकते हो। तो इस फोटो की अगर मैं बात करूँ तो ये जगह यहाँ पे बैकग्राउंड में इस जगह पे ग्रीन है और इस जगह पे पिंक कलर है, तो इसीलिए इस जगह पे थोड़ा थोड़ा उतना परफेक्टली स्काई रिप्लेस नहीं हो रहा है। लेकिन अगर सिंगल कलर का आपका बैकग्राउंड है और बैकग्राउंड के अंदर अगर लाइट प्रॉपरली आ रहा है तो then आप किसी भी फोटो के अंदर स्काई को ऐड कर सकते हो। जैसे कि इस फोटो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देखो स्काई फुल्ली तरीके से यहाँ पे ऐड हो चुका है, लेकिन ये जो साइड वाला हिस्सा यहाँ पे लाइट प्रॉपरली नहीं था तो इसीलिए आप लोगों को थोड़ा बहुत यहाँ पे एरर देखने को मिलता है। तो होप ये चीज़ भी आगे चल के हमें फिक्स देखने को मिले। और कुछ यहाँ पे नया स्काई आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ये जो इरेजर है इसके अंदर भी UI के अंदर थोड़ा बहुत आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। और फ्रेम्स की अगर मैं बात करूँ तो पहले तो इस तरीके का फ्रेम हमें देखने को मिलता था, लेकिन फ्रेम के अंदर जो आपका फोटो है उससे भी अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत कम ज़्यादा करना है तो ये चीज़ भी आप कर पाओगे। और चेंजेस की अगर मैं बात करूँ तो इस तरीके का आपको हर एक फ़ोटो के अंदर डेट्स देखने को मिलेगा और इसे अगर आप लोग चाहें तो 3 डॉट्स को टैप करके हाइड डेट्स भी कर सकते हो और शॉर्ट वगैरह का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और वीडियो एडिटर की अगर मैं बात करूँ तो वीडियो एडिटर के अंदर भी आप लोगों को यहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स नया देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये सारे टेम्पलेट्स आप लोगों को यहाँ पे डाउनलोड करना होगा। और कुछ नया फिल्टर्स और साउंड ट्रैक्स वगैरह ऐड किया गया है और इस तरीके का काफ़ी सारे छोटा बड़ा आप लोगों को चेंजेस देखने को मिलेगा। और अपने फ़ोन की गैलरी एप्लीकेशन को अपडेट करने के लिए सिंपली आप मेरे Telegram ग्रुप के ऊपर विजिट कर सकते हो, वहाँ पे मैंने इसका लिंक दे दिया हूँ। तो सिंपली आप लोगों को सबसे पहले डाउनलोड करके सिंपली आप लोगों को इंस्टॉल कर लेना है। और गैलरी को अपडेट करने के बाद आप लोगों को सबसे पहले एडिट में जाना है और यहाँ पे कुछ चीज़ें आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है, जैसे कि फिल्टर्स हो गया या फिर क्रॉप वगैरह हो गया। तो सबसे पहले कुछ डेटा आपका डाउनलोड होगा, इसके बाद ही ये सारा चीज़ आपका वर्क करेगा। और इनकेस अगर आपकी गैलरी एप्लीकेशन में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो then आप लोगों को सेटिंग्स, फिर ऐप्स, मैनेज ऐप्स और यहाँ पे आप लोगों को फाइंड करना है गैलरी। गैलरी फाइंड करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अगर आपके फ़ोन की गैलरी को अपडेट करने के बाद कोई भी प्रॉब्लम होता है तो सिंपली आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।